मैं ग्रामिल छेत्र के इवाओं को हरो शाधन और ज्ञान निसुल्ट प्रदान करने में लगा हूँ जो महानगरों में लाखों रुपे खर्चने के बाद प्राप भाते हैं मैं सपत लेती हूँ कि विध्धार्ती मेरा धर्म है मानवता की सेवा करना मेरा प्रम रच्छा है काश्टी की उन्रती में मैं सब्सक्राप रहूँगी अपने कर्द बिमार पर आगे बढ़ते हुए एक स्वाच सुन्दर सदा प्रश्चितार वक्त मैं भाटता निमार करूँगी सभी अब तक हम लोगों ने समिखान में बागaving बाग में बाग प्राक में सरकार के बारे में बताय गया था कि किस तरीके से केंद्र में जो है संग में कारिपालिका होती है और विधायका होती है और सर्वोच नयाले और महा नयवागी CAG, CAG, Comptroller, Editor, General ये किसके भाग है, ये किसके मतलब सब्जेक्ट है, भाग 5 में, केंद्र के हैं, संग के आज भाग 6 में हम लोग पढ़ेंगे राजी की कारिपालिका, तो राजी की कारिपालिका ने राजी के बारे में कहां पर प्रावधान किया गया है, तो भाग 6 में, संविधान के भाग 6 में, अनुच्छे 152 से 237 तक है, अनुच्छे 152 से 237 तक है, और भाग 5 में अनुच्छ यह वाग पांच में कहां से कहां तक था तो बावन से एक सो एक्यावन तक यह किसमें था भाग पांच में थे थीक है तो भाग पांच जो की संग सरकार के बारे में था किसके बारे में था संग सरकार के बारे में और राजियों की सरकार के बारे में प्रावधान किया गया है किसमें भाग छे में अरुचेद 152 से लेकर के दो सो 37 तक है तो याद रखना आप भाग 6 के बारे में ठीक है तो यह राजियों की सरकार के बारे में चर्चा की गई है और संग हमारे आप कितने राजी है 28 28 राजी है एक बार राजियों के राजियों की संख्या अभी कितनी है बिल्न में 28 राजीयों कितने राजी है 28 राजी खे करें ने बैठ़्य करेंगे यह राज़ इपना सासन अपनी सरकारें कैसे चलाएंगी इसका प्रावधान हमारे संविधान में कहां पर है भाग छेले संविधान क्या है संविधान एक ऐसी पुश्टत अगर की संचालिथ करने के नियम और कानून दिये गेए देश के साथ साथ में वेक्ति कैसे वेवहार करेगा वेक्ति कि क्या स्वतमताएं हैं क्या आजादी हैं उसके क्या अधिकार हैं क्या करतब हैं और इसके अलावा सरकारे कैसे संचारित होंगी वो सारी चीजें कहा लिखी गई है हमारे भारत के शम्मिधान में लिखी गई है तो यहीं चीज राजी के बारे में हमारे भारत के शम्मिधान में लिखा हुआ है भाग चीजे से चैप्टर होता है उसी तरीके से भाग चैप्टर नमबर 6 में पूरी कहानी लिखी हुई राज्य के ब अब राज़ की कारीपालिखा में कौन आता है कारीपालिका का मतलब मैंने बताया था पहले जब संग पढ़ाया था दोनों को तुलना करके आपको पढ़ना रहेगा दोनों को तुलना करके पढ़ोगे तो आपको आसानी से समझ में आएगी बाते यहां आज इस लेक्चेर को पढ़ लो फिर संग का पहला वीडियो जो मैंने पढ़ाया था भाग पांच में उसे देख लेना फिर बहुत सारी चीज़ा को क्लियर हो जाएगा तो हमने कारिपालिका के बारे में बताया था इक्सेक्विटिक के बारे में यहां पर क्या होता है कि जो नियम कानून होते हैं उन नियम कानून की अनुसार जो है सरकारे क्या करती है राश्ट्र को चलाती है और यहां पर राज जी को चलाए और यहां पर कारिपालिका का प्रमुक कौन होगा राजडियपाल होगा यहांMost कैन्द्र का सबसे बड़ा वेक्थी कौन होता है यही पद में सबसे बड़ा वेक्थी कौन है लाज चैनल nói राजिपाल के बारे पढ़ेंगे अब यहां पर वहां तो जो है उपराश्पती था राश्पती के साथ साथ में एक उपराश्पती था क्योंकि कभी भी राश्पती का पद रिक्त नहीं रहना चाहिए कभी भी राश्पती का पद अर्थार राश्पती मलब राजा होता है र पहायत मनलब व्यक्तिकोच साथ में रखा जाता है जिससे जैसे ही किसी कारण राजा का पद खाली हो और थात राश्पती का वैसे ही उपराश्पती उसके कारियों को देखने लगता है तो वहां तो उपराश्पती रखा गया लेकिन राजपाल की वेवस्था में राज्यों के बीज संबन जयसे मुदल्ब हमारे देश के कुछ राज दूर जाते हैं दूसरे देशमें या पहले हमारे देश में तमाम जो है अलग-अलग राज हुआ करते थे तो उन राज्यों के बीज संब्द तौ्छ जो ए इस दूत जाकर रहा करते sowas तो दूट नहीं होते हैं कि तरीके से लेकिन निदर का एक परतनेजी जो राज्य में रहता है तो पूराजपाल लेकिन यहां ऊप consult UK नूटा है अगर बात करें तो치 राज़पाल होता है वहीं राश्पति समयधानी प्रधान होता है कहां संग्मे और राज्य को सहयोग करने के लिएक परषद होती है क्या होती है मंत्री मंदल होता है मंत्री मंदल होता है मंत्री मंदल में तीन प्रकार के मंत्री होते हैं मंत्री परिशत यानि कैबिनेट मंत्री उप मंत्री और राजी मंत्री तो मंत्री मंदल होता है अब यह मंत्री मंदल और सीम मिलकर के सलाह किसको देते हैं राज़िपाल क कि सरकार कैसे चलेगी, ठीक, तो ये इनके इत्परी के से सलाकार होते हैं, और वहाँ पर हमने देखा था महा नयायवादी, वहाँ पर क्या देखा था, महा नयायवादी, अर्थात संग का, केंद्र का एक वकील होता है, सरकारी वकील जिसको क्या बोलते है, महा नयायवादी, Attorney General of India और यहाँ पर क्या होता है महा अधिवक्ता राज्यों का कानूनी जो है एक तरीके सरकारी कानून देखने वाला वकील क्या कहलाता है महा अधिवक्ता राज्यों में क्या कहलाता है महा अधिवक्ता तो एक सम्मेधानिक पद है है महादयोक्ता अ DAVID eg सरकारी पत है एक अधिकारी है जो एक तरीकंभी वकील होता है सरकार की तरफ से सरकार की तरफ से केंध्य म सब्सक्राइब करेंगे सम्मिधान में अगर इसको लेकर करें तो 153 से लेकर के और 200 एक सो सरसर तक है कहां तक लेकर का राज की 153 से लेकर एक सो सरसर और कारिपालिका के साथ साथ में राज की विधायका का अधिन करेंगे किसका अधिन करेंगे अच्छा बताओ संग की विधायका किस से मिलकर बनती है विधायका का मतलब क्या होता है जो विधान बनाते हैं जो नियम बनाते ही नियम कौन बनाता है उसके तीन अंग है विधायका के लोग सभा रा पर यहां पर बिधान मंडल होता है यहांपर एक नाव है खाली विधान मंडल क्या है विधान मंडल इसलिए लिखा है क्योंकि यहां पर कुछ राज्यों में बिधान परिषदे भी है विदान सभा तो सभी राजियों में विदान सभाएं तो कहां है सभी राज़ियों में और कुछ राजी beneath जहां पर क्या है falta its हम कल बताएंगे कर आगे वली क्लास न क рук चृत्र के मां जितग gamers कुछ राजियों में विधान परिशदे हैं ठीक विधान परिशदे और विधान सभाय दोनों हैं जहां पर विधान परिशदे भी हैं विधान सभाय भी हैं राजपाल भी हैं तो वहां तो विधाईका के तीन अंग हो गए और जालतर राजियों में सिर्फ क्या हैं विधान स तो इसी कानुन को पारिद करती है और राज बाल उससे साइन करके उसे जो है दरातल पर लागू करने के लिए त्यार कर देता है कि इसी प्रकार से हम लोग पढ़े थे सर उच नियाले और यहां क्या पढ़े हम लोग उच नियाले यहां पर पढ़े हम लोग उच नियाले हाई कोड अब ने कुछ राज की विधाईगा का प्रावधान किया गहे 168 से लेकर के 232 तर दो सो चवदा से लेकर के 232 तर तो यह तीन चीजें हम लोग पढ़ेंगे जिसमें उच नियाले तो हमने पढ़ लिया हाई कोड सुपरिम कोड के साथ पढ़ लिया कि नहीं पढ़ लिया अब हमें सिर्फ राज की विधायगा के बारे मध्धिन करना है और कारिपालिका के बारे में अध्यिन करना है तो इसे पहला टोपिक हमारा जो होता है वो राज जिपाल के बारे में होता है क्या पढ़ेंगे राज जिपाल को पढ़ने इस पहले हम लोग राज जिके अब यह राज है क्या राज की परिभासा हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं पढ़े ठीक अनुच्छेत बारे में राज की परिवासा दी गई अर्थात राज का मतलब क्या होगा संग सरकार ठीक संसद होगी और राज सरकारे और विधान मंडले होगी और इसके लावा इस्थानिये प्राधिकरण और अनिप्राधिकरण ये सम्मिला करके क्या कहलाएंगे राज बारे में लेकिन यहां पर एक सो बावन आर्टिकल 152 में राजी की परिभासा अलग दीनी एक सो बावन में भी राजी की परिभासा तो याद रखना सम्मिधान में राजी की परिभासा दो जगे दी गई है सम्मिधान में राजी की परिवासा कहा कहा दी गई है दो जगे और उच्छे बारे में जो की मूल अधिकार में इसका इस्तेमाल होता है इस राजी का इस्तेमाल कहा होता है मूल अधिकार यह भाग तीन में कहां पर होता है भाग तीन और भाग चार भाग तीन और भाग चार भाग 3 मूल अधिकार है व और भाग 4 है क्या लीपी एस वी राज के ने नियसकतात्तर ने जो राजिकी परिवासा है woleHi से परिभासित होती है और भाग 3 मूर अधिकार में जो राजी की परिभासा है वो आर्टिकल 12 से परिभासित लेकिन भाग 6 में राजी की परिभासा कुछ अलग है वो क्या है आर्टिकल 152 कहता है कि राजी का मतलब वो होगा जो यहां लिखा है तो राजी का मतलब क्या होगा जो हम राज्य में रहते हैं वो जिस राज्य में हम रहते हैं उत्तर प्रदेश एक राज्य है तो ये राज्य इसकी परिवासा अनुछे देख सो बावन में लेकिन जब हम राज्य का नाम ले करके मूल अधिकार की बात करते हैं पिर राज्य ये करेगा राज्य वो करेगा त है लाजी की पिर भाषट है यह को परिभासित करती है है हूं फॉस्में के दी हूं जो हमारा है यह एक संयधानिक पद है कि अंग्रेजिम क्या करते हैं गोजब एक हैं कर दो प्रावन करता है जो गवर्नार कोशीज को बढ arkadaş करना तो नांत है राजिका पाल राजिको पालने वाला राजिको पालने वाला, राजिका पालक, कौन होता है राजिपाल, तो ये एक सम्मेधानिक, ये जो है कारिपालिका का सम्मेधानिक परमुक होता है, तो यहाँ पर आप पॉइंट लिखोगे, कि कारिपालिका का सम्मेधानिक परमुक कोन होता है, सम्मेधानिक परमुक होता ह से नाम से सारे कारे के लिए उन आए निया तो मंत्री मंदल के लोग देंगे जिसमें CM होते हैं और अन्य मंतरी होते हैं CM और अन्य मंतरी ये सब राजपाल को कारभी करने के लिए सलाह देते हैं यह नि एक तरीकिसे राजपाल एक राज़ी का राजा हो गया कि नहीं हो गया उसे जो है मतलब वह बैठेगा उपर जो है कुर्शी पे और उसके आसपास मंत्री मंदल के लोग बैठे होंगे, जिस मंत्री मंदल का परधान मुक्ष मंत्री कहलाएगा, राज्य में मंत्री मंदल का परधान क्या कहलाएगा, मुक्ष मंत्री, और उसके अन्य मंत्री होंगे, जिसमें कोई वाली जी मंत्राले देख रहा होगा, कोई कपड़ा मंत्राले देख रहा होगा कोई सिक्षा मंत्राले देख रहा होगा इसे होते न मंत्री तो वो सब सलाह देंगे राजिपाल को तो इस तरीके से जो गवर्नर होता है वो राजिका सम्मेधानिक प्रमुक होता है और कारिपालिका का भी सम्मेधानिक प्रमुक होगा औ प्रतेक राज जिमें एक राजिपाल लेकिन अभी अप देख लोगा करको पुछ राज-शे है जहांपर एक राजिपाल एक से अधिक राजियों का राजपल होता है तो ऐसी बेघस्थाइज की ए एक कि ये पद अनिवार मलब एक तरीके से सिर्जित पद है सम्मिधान में तो बाद में इसको संसोधित करके कहा गया कि एक से अधिक राजियों का एक ही वेक्ति राजिपाल हो सकता है तो इसको कहा गया साथमें सम्मिधानिक संसोधन में कब साथमें संसोधन में साथमें संसोध स्पकूतियों का राजपाल हो सकता ह एक बेंती संस Lebensi QasNo में सात्वी सन्सोधन में एक सब्सक्राइब किया गया था लेकिन हमारे समिद्हान में राजपाल होगा टो ब्ध यह राजपाल है तौ principles कौन करेगा राजपाल की निउक्ति कौन करता है हाँ तो राजपाल की नियुक्ति करता है राश्टपती प्रेशिडेंट राश्टपती नियुक्ति करता है लेकिन राश्टपती मैंने बताया राश्टपती जो है एक तरीके से स्टांप होता है रवर्ड स्टांप होता है राश्टपती को सला कौन देता है तो सला देते हैं मंत्री मंडल के लोग कौन देते हैं मंत्री परिशत के लोग देते हैं मंत्री खास करके मंत्री मंडल के लोग देते हैं तो मंत्री परिशत मंत्री मंडल के लोग राश्पती को सला देते हैं पीम सला देगा पीम और उसके अन्य कुया बना दूऑ आप ने इसे लिए देखा कि जब किसी राजबी में चुनाव होता है और कंद्री सरकार। उसी पार्टी के अगर राज्य में सरकार नहीं आती है तो वहाँ पर राजपाल हटा दिया जाता है मलब जैसे केंदर में सत्ता बद्री अगर किसी पार्टी की मलब केंदर में कॉंग्रेस थी और किसी राज में, जो है, कॉंग्रेस के अलावा, दूसरी सरकारा आ गई, तो कॉंग्रेस अपने आदमी को उठा करके, वहाँ पर राजबाल बना करके बेज़ेगा, या कॉंग्रेस बदल करके, बीजैपी आगई, और यू पी में जैसे सपा की सरकार है, और केंद्र में ज अपने पार्टी के आदमी को बिठा देगा तो इस तरीके से जो हैं इसी लिए ये पावर मंत्री परिशत के पास में है और राश्पती उसको लिष्ट देता है कि ये नाम आप जो है प्रस्तावित करके पलाने राजी में राज़िपाल बना करके भेज़ दो तो राश्पती महोदे किसके नियुक्ती करते हैं राज़िपाल की और सला कौन देता है मंत्री परिशत के सदस्य देते हैं अब नियुक्ती हो गई इसके बाद सफद की बात करते हैं तो सफद कौन दिलाता है इनको हाई कोड का मुख नियाएधीश सफद कौन दिलाता है हाई कोड का मुख नियाएधीश याद रखना हाई कोड के मुख नियाएधीश महोदे इनको क्या दिलाते हैं सफद दिलाते हैं और अगर मुख नियाएधीश नहीं है तो हाई कोड के वरिष्टतम नियाएधीश वारिष्टतम बारिष्टतम जैस्छ जो है उनको सब्सक्राइब सब्सक्राइब से प्रस्याख शendafel Barnwest The met GI झाता है नयुक्ति नियोकती राश्ठती करता है तो सब्सक्राइब लगी बहुंगे उच्टाइब वहां के हाइपोल्ट के मुखद नाइधीस द्वारा उनको सपत दिलाई जाएगी और अगर मुखद नाइधीस नहीं है तो ऐसे स्ượngिती में जो भी वरिष्ट नाइधीस होगा वरिष्टन μια द्वारा अरहताय हैं क्या क्या अरहताय है यह योगिताय क्या होने चाहे राज़िपाल बनने के लिए दो मुख योगिताय है एक तो भारत का वो क्या हो नागरिक हो यही आयू राश्पती के लिए भी है अब भारत का नागरिक ऐसा नहीए कि मलना वो जन्व से ही हो भारत का नागरिक अगर मालो कुई बाहर का विक्ती आया और इस्टेशन के माद्या millorा makers नागरिक कन राप कर लेता है तो वही राज़िपाल बन सकता है यह यह लख नाधिक होना चाहिए और इसके लवा उसे लाब का पद ना धारण करना करता हो मैंने बता दिया लाब का पद क्या होता है तो वह लाब के पद पे अगर है तो उसे छोड़ना्आ है तो सदन के सदस्य उसे त्यागपत्र देना पड़ेगा या किसी प्रकार के लापके सरकारी सिवा में है तो उसे अजो है पत्छोडना पड़ेगा और तब वो जो है भारत के है तो इस तरीके से यह सपत हो लगायए जो है काहिकाल का कालिकाल संथा सामानी तोड़न्य तोड़न समय सभाव का केतना होता है तो लेकिन 5 राश्पति नुक्वार करते हैं परसाद परियंद धारन करते हैं परसाद परियंद अर्थाद जब तक इनको परसाद राश्पती का मिला रहेगा दबते के ठांते रहेंगे परसाद और जैसे कहेंगे लाला परसाद वापस दे वैसे यह पर शोड़ के चले जाएंगे जैसे मैंने बताया राज बदली के अंदर की तो तुरंत जो है परसाद पर धारंग करते हैं राश्पती महोदय इनको समय से पहले हटा सकते हैं और यह तो पूरा कर ले इसके अलावा यह बीच में अगर पद छोड़ना है मालो राजबाल को किसी मंत्री कहीं का बना दिया गया या कोई अच्छा पद मिल गया तो फिर यह त्याग पत्र भी दे सकते हैं यह क्या दे सकते हैं तो त्याग पत्र किसको देंगे राश्पती महोदय तो यहां पर दो तीन पॉइंट रखना नियुक्ति राश्पती करता है ठीक है और वापस कौन बुला सकता है राश्पती यह उसे बीच में ही अटाया जा सकता है और इसके अलावा क्या पत्र भी राश्पती को दिया जाता है इसके रहा बात करें इनकी सहली बगएरा की तो राजपाल की सहली जो है संसद निधायत करती है को निधायत करता है? संसद संसद विधी बना करके राजपाल की वेतन भत्तों को निधायत करता है वेतन वत्तों को क्म इभाइट करता है राजपाल के संशप तो संशप विधी बना कर कानून बना करकर राजपाल के वेतन को ईभाइट करता है लेकिन वेतन कहां से दिया की संचितनिति से कह से दिया या ज़ब कर दो सब्रसुर्णप मिन जवए पर बहाँना है तो कौन गढ़ाएगा शंचल सब्रसुल बढ़ा आ। पर समय सब्हाएगा आप संसद करेंगे और नहीं तो संशत करती करें लाज जो कि राजपाल केंदर द्वारा निकती बेकती है तो इसको उसका निधायट कुन करेंगा संसद, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी लेकिन बेतन दिया जाएगा जिस राज्य में गवर्णर होगा उस राज्य की संचित मीधी से इसके लावा कभी कभी यह होता एक से अधिक राज्य में एक से अधिक राज्य का आगर राज्य एक से अधिक राज़ीपां माल लोग जो है एक इदर विहार हो गया और इधर हो गया आपका उत्तर प्रदेश फीesis 19 यह इंते बिहार गए आप सब्सक्राइब प्रम कर दोन परहें तो अब इन दोनों में लड़ाई कि कम धूंगा उध्ताइए बड़ा ही जादá इसके लिए जो है राश्पति मअधने जो है निष्य करते हैं राश्पति रीची निश्य करेगा ईकिस अनुपात में कितना बेतन जो है कौन सा राज देगा कौन सा राज देगा ठीक है तो राश्पति महदे निरने करते हैं कि बिहार उत्तर प्रदेश में अनुपाद क्या रहेगा सहली का तो जगह से अलग-अलग तो इस तरीके से इनके बेतन भत्तों का निर्धारन करती है लेकिन जब दो से अधिक राज्जियों में बात बनती है तो वहाँ पर जो अनुपात है अब इस समय वर्तमान में इनकी सेल्ली कितनी है राजपाल की सेल्ली वर्तमान में साढ़े तीन लाग रुपे पर मंद हर महिना राजपाल को तंखाय मिलती है राजपती को कितनी मिलती है भूल गे राजपती को पांच लाग और उप राजपती को चार लाग उप राजपती को चार लाग सेल्ली मिलती है ठीक सेल्ली के करम में सबसे अधिक राजपती को फिर दूसरे नमर पर उप राजपती को तीसरे नमर पर राजपाल को और यह कुछ क्रम है इस तरीके से आपको ध्यान दखना चाहिए इसको कितनी चोटे उड़ी परिच्छाओं पूंच देता है कि इस समय किसकी कितनी सैलरी है क्रम लगाने के लिए आ सकता है क्रम दे देगा राश्पती उपराश्पती राजिपाल सुप्रेम कोड का मुख निया प्रेश अनिया दिश अब कहेंगा इसको सीक्वेंस लगाई तंखा चैलली के अनुसार इनको सीप्वेंस लगाई कि इनको अधिक से कम की तरफ या कम से तरफ तो इस तरीके से इनके तनक्राव को आपको ध्यान रखना है ते बेतन मत्कों का निर्धारण हो गए वेतन अब इसके लावा जो हम लोग आगे पढ़ेंगे इनकी कारियों शक्तियां राश्पती की राजपाल की कारियों सक्राइब से तक राषपती के तमाम कारे थे शक्तियां दी पावर थी उसी तरीके से इनके अभी कारे और सक्टियां आथ क्या है कारिताश對了 सक्ति तक धिरा including की सकती है यहीं बिदी बनाने की सकती है इनके पास में और कभी राश्पती भी अध्यादेश जारी करता है और एभी अध्यादेश क्या होता है जब मिं पर संशंत कि बैठके केजर्में नहो रही हो तो राश्पति अध्यास यादेश जारी करता है इसीप्रेकार से जब राज्ज में विधान समाओं की वएठयक नह रही हो और उसी दवरान कोई अचनाक कानून बनाना हो तो राजपाल महोदे क्या लाते हैं? अध्या देश इसी प्र outsiders के साथ साथ में कुछ उनके पास में बित्ये सक्टिया ही है उनकी बित्ये पावर्स भी है न्याय पालिका से सम्मंदित कुछ पावर्स है न्याय पालिका में जो है नियुकति करते ना अधिने स्तनियाएले के जो है और इसके अलावा उस बीवेकाधी सक्तियां होती जिस परकार से राश्ट्पति के पास होती है ऐसे ही इनके पास में बस राश्ट्पति से ये दो मामरों में भिन हैं यह सारी सक्तियां राश्पति के पास भी होती है और इंडे पास भी खती है राश्पति महोते कि- मृत्वश्व्रा। वेक्ति को सज़ की सजा को माप कर सकते हैं लेकिन राजिपाल के पास ये पावर प्राजपाल के पास नहीं है उसको प्राहत्र न कहा देनी प्ड़ेगी चमा के लिए राष्पती के पास अंपिए और किसी सज्या को कम कर्वाना है तो यह भी बावर के पास नहीं ही एनि sijak tuo क्ँम कराना या रित्मर्त को माप करारा यह प्राओधान जो है राजपाल को यह पावर दैस पास्थ तो इसमें से एक एक पावर चयन करेंगे कारीपाल या हैं इसको फटाफट रिवाइश करते हैं बस याद हो जाएगा राज जो है किस भाग में है राज की सरकार राज के कि क्या है परिवासा और flipping की परिवासा और गये यह नृच्छे बारे में जो कहा लागू होता है भग टीन और भाग चार भास्दिन में क्या है मोलई का भाग में क्या है मगले उन्की इनकी जो राज्जी की बात आती हैं वह भाग बारे में दिल निखा हुआ कि इस परिभासाय के अरुसार राजी परभासित होगा ठीक और यहां पर जो हैं लोग देखते हैं राज की कारिपाली का और राज की विधाय का और जो है हाई कोर्ट, ये राज के, अगर हाई कोर्ट प्रसनिए से पुषेगा कि उच्य Marin आयल किस भाग में है, उच्य Marin का संविधान के किस भाग में उलिक किया गया है, तो किस भाग में है? भाग 6 में है और Supreme Court का भाग 5 में है तो देखो confused नहीं होना याद रखना है Supreme Court Kendra का है तो Kendra भाग 5 में है पैसे भी प्रसंत पूछा जा सकता है ठीक है तो यहाँ पर जो सबसे मुख बात है वो राज की कारपालिका का संबधानिक परमकोन होता है राजपाल यहीं सबसे बड़ा पद राजिका अगर कोई है तो वो कौन सा है राजपाल का और राज का प्रथम नागरिक भी होता है के देश का प्रथम नागरिक कौन है राश्पति और राज का प्रथम नागरिक कौन है राजपाल है ठीक और जितने भी कारे राज के होते हैं वो सब किसके नाम से होते हैं राजपाल के नाम से होते हैं राजपाल की नियुक्ति कोन करता है राश्पति करते हैं राश्पति मोदे किसकी सलापर करते हैं केंदर के मंत्री मंदल के सला पर नियुक्त करते हैं इसको राजबाल को और राजबाल की वेतन भत्ती का निधान कौन करता है संसत करती है और वेतन कहां से दिया जाता है राज की संचित निदी से एक एक पॉइंट याद रखना है राज की संचित निदी से इस समय वेतन कित के चाहलाग ऐड हा सब्क्राइप ए हाई कोर्ड नित्यास सुना करो क्या यूजलत ऊस prag है सपूल Арsan तो सुप्रियम कोर्ट के मुख नियाईदीश का वेतन है धाई लाग जो किसके बराबर है हाई कोर्ट के मुख नियाईदीश का वेतन है सवा सवा 2,000 तो यह याद होना चाहिए और इसके लावा इनको सपत कौन दिलाता है राजपती हाई कोर्ट का मुख नियाईदीश अगर वो नहीं है तब कौन दिलाएगा वरिष्ट नियाईदीश और नियाईदीशों को सपत कौन दिलाता हाई पोर्ट के राजपाल तो दोनों दूसरे को सपत दिला देते हैं और इसके लावा जो है नुक्ति हो गया सपत अब इनकी योगिता है क्या होई चाहिए कौन वेक्ति राजपाल बन सकता है जो भारत का नागरिक हो जरुड़ी जन से ही हो अगर यहां पर नागरिकता अरजित करता है तो वह भी बन सकता है और उम्र कितनी हो चाहिए 25 वर्स तो उम्र वाला प्रस्ण बहुत पूश्टा है पूश लेगा जो है संसत सदस बनने के लिए कितनी आई होनी चाहिए कम से कम शांसत बनने के लिए शांसत बिधायक बनने के लिए कितनी आयो चाहिए उनुस्य पत्चीस वर्स राश्षभा का सदस बन्ने लिए राजपाल बनने के लिए 35 और राश्पती बनने के लिए 35 तो यह याद रखना है यह बेसिक बाते हैं इसे प्रसन बनते हैं छोटे चोटी परिक्चावें प्रसनाते हैं ठीक है और इनका कारिकाल क्या होता है राजपाल का पांच वर सामानी तोर पर होता है लेकिन उसके पहले भी राश्पती महोदे इनको हटा सकते हैं पद से हटा सकते हैं क्योंकि राश्पती के प्रसाद प्रियंद पद धारन करते हैं प्रसाद मतलब ले दिया प्रसाद जैसे प्रस नहीं कराते हैं लेकिन यहां पर राश्पती को ये अपना इस्पा दे सकते हैं प्रस्न पोछेगा राजबाल अपना लेकिन आपको दियाद रखना है तो याद रखना है किसको देता है राश्वती को ठीक है तो यह सब बहुत बारीक चीजे हैं लेकिन इनको आपको ब्यान से याद रखना है हमेशा ऐसे पढ़ा करो प्रस्ण बना बना के पढ़ा करो यहां तो पढ़ा दिया मैंने लेकिन तुम भूल जाओगे और प्रस्ण से मलब प्रस्ण बनाओगे अपने हिसाब से तो आफशन याद रहेगा क्योंकि पहले का सारा पढ़ा हुआ है तो उसे जोड लिया करो इसके साथ इसके साथ में इनकी सक्तियों को अच्छी तरीके से आप समझ पाऊगे जब राश्वती की सक्तियों को आप पढ़के आओ चाहै हमारे वीडियो की मागड्यन से या फिर आथ बहुत हो 200 राजपाल कीश—बस यहां बात करते चलेंगे राजपाल राजP वहां राजपाल नाम मे natuur नाम में लेते तीख यह इंतर ओ को परतियाना